आज जो कहानी में आपको बताने वाला हूँ वो मेरे डेली में रह रहे एक अंकल के साथ हुई एक सची घटना पर बेजड है 2012 दिवाली के शुब उच्छफ पर मेरे अंकल सुनील के साथ कुछ ऐसा अशुब हुआ जिसकी बज़ा से वो इस दिवाली को कभी याद नहीं रखना चाते पूरा दिल्ली दिवाली की रोश्णी में चमक रहा था सुनील ने भी अपने परिवार के साथ इस उत्सफ को खूब जम के सेलिबरेट किया पर उनको ऑफिस के काम से अर्जेंटली एनलबार जाना था और देर रात में चार बजे की फ्लाइट बुग्ट थी एरपोर्ट पर जाने के लिए उनको डेली कैंट रोट से जाना था कहते हैं डेली कैंट एरिया इंडिया की सबसे हॉंटेट जगाहों में से एक है पर ना ही वो भांगर की तरह कोई खंडर है और ना ही उस जगा का कोई डरावना इतिहास है बलकि ये एरिया शेहर के बीचों बीच किसी भी आम कॉलिनी की तरह ही है और तो और ये इंडियन आर्मी ओफिशल्स का घर भी है पर फिर भी इस एरिया को काफी भयानत माना जाता है सुनील को इसी एरिया से निकल कर एरपोर्ट जाना था उपर से दिवाली की रात अमावस की रात होती है और कहा जाता है कि इस रात भूत प्रेट की ताकत दुगनी हो जाती है पर सुनील का इस रास्ते पर काफी आना जाना था और उन्होंने कभी ऐसा कुछ महसूस नहीं किया जिससे उन्हें डर लगे रात के दो बज रहे थे जब सुनील अपनी बाइट को लेकर टैक्सी में एरपोर्ट के वर्ण रही है टेली कैंट रोड के आते ही कुछ ही देर में सुनील को रोड के कोने पर खड़ी सफेच साड़ी में एक और दिखी जो अपने हाथ के इशारे से लिफ्ट मांग रही थी सुनील ने सोचा कि इतनी देर रात ये औरत इस सुनसान रस्ते पर क्यूं खड़ी है और उन्होंने ड्राइवर को गाड़ी रोकने के लिए बोना टैक्सी ड्राइवर ने औरत के पास जाकर गाड़ी रोकी और सुनील ने उससे बोला हम एरपोर्ट तक जा रहे हैं आईए हम आपको छोड़ देते हैं उस औरत ने कोई जवाब नहीं दिया तब ही साथ बैठी सुनील की वाइफ को एक अजीव सी घवरहाट शुरू हो गया और उनको चक्कर आने लगे उन्हों हापते हापते बोलिंग था सुनील ने बगल में देखा तो उनकी वाइफ का चेहरा सफेद पड़ गया था उन्हें अब लगा कि जरूर कुछ गड़वड है और उन्होंने ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने के लिए बोले और वो ड्राइवर उस और उस औरत की तरफ देख रहा था और उसे किसी चीज़ का कोई होश नहीं था अभी उस औरत में अपना मूँ ठाकी सुनील को देख लेगी उस औरत का भ्यानक चेहरा देखते ही ड्राइवर को जोर से हिलाया और चीखा ड्राइवर गाड़ी भगा ड्राइवर होश में आया और उसने तेजी से गाड़ी को आगे बनाया खिर्की के बाहर वही औरत सुनील की आख अगले दिन हॉस्पिटल में खुली उनको मालूम हुआ कि उनकी वाइफ कोमा में चली गई है और उस ड्राइवर की एक्सिडेंट होते ही मौत हो गई थी करीब चार महीने बाद उनकी वाइफ कोमा से भाण निकली और अब दोनों ने वापिस अपनी नॉर्मल जिन्दगी जीना शुरू करा थे मगर उस दिन से लेगर आज तक सुनील दिवाली नहीं मनाते और उस डेली कैंट वाले रस्ते के आज पास भी नहीं बटकते